चलिए दोस्तों, एक और वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो ये एमआई का मेरे चैनल पे एक और वीडियो दिया हुआ था सॉफ्टवेयर अपडेट के रिलेटेड। तो वो थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो उसी के लिए मैंने एक और वीडियो ये बना रहा हूँ। तो ये वीडियो आप, इसमें प्रॉब्लम क्या होता है टीवी में, एमआई लिख के आता है बंद हो जाता है, एमआई लिख के आता है बंद हो जाता है। तो वो सॉफ्टवेयर कैसे करना है वो आप लोगों को मैं बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों को सॉफ्टवेयर का लिंक चाहिए तो मेरे चैनल पर ही एक और वीडियो है, उसमें लिंक दिया हुआ है। जो मॉडल सीरी मॉडल सीरियल जो लिखा आता है उसमें वाइट कलर का जो सैमसंग का ये वाला जो, ये देखिए, ये टीवी के पीछे से मैं दिखा देता हूँ। ये जो स्टिकर है, स्टिकर को जो ये नंबर लिखा हुआ है, पहला नंबर double three six nine seven, ये जो पहला नंबर है ये नंबर आपको मिलाना है, ठीक है। और मेरा जो भी लिंक दिया हुआ है अगर वो इससे मैच होता है तो ही आप वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके आप टीवी में इंस्टॉल कर सकते हैं, नहीं तो काम बनने के जगह बिगड़ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये टीवी में सॉफ्टवेयर अपडेट होता कैसे है, ठीक है, इसी इसी के लिए मैं ये टी वीडियो बना रहा हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, तो उससे क्या है कि आप लोगों को कमेंट करने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये देखिए इसका रेड लाइट जल गया है, ठीक है। तो ये एम आई लिख के आ गया, फिर ये एम आई लिख के आ गया, तो ये एम आई लिख के आके आने के बाद में ये बंद हो जा रहा है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि बूटिंग तक जाता है, ठीक है, तो कभी कभी बूटिंग तक जाता है फिर ऑफ हो जाता है। तो उसी के लिए ये मैंने वीडियो बनाया है। तो देखिए ये जो स्विच है ये बैक वाला बटन है, इस मॉडल के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। दूसरा मॉडल में दूसरा तरीका हो सकता है, ठीक है। जो भी तरीका आएगा कंपनी से वो हम इससे रिलेटेड जो भी वीडियो होगा वो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूंगा, ठीक है। उसके लिए आप लोगों को कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो मॉडल मैंने ये दिखाया है वही मॉडल के लिए मतलब मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और जो भी मैं लिंक दे दे दिया हूँ वो लिंक पे आप जा सकते हैं। अगर किसी भाई को लिंक का ज़रूरत पड़े तो मेरा टेलीग्राम पे चैनल है, उसका मैं लिंक मेरे चैनल पे भी दे दूंगा। इस वीडियो में के इस वीडियो के नीचे इसका लिंक दे दूंगा और उस चैनल के उसमें भी दे दूंगा, ठीक है। वहाँ पे जाके आप लोग ऐड हो जाइए और जिस किसी को भी कोई भी मतलब मॉडल लिख के दे दीजिए, उसी का मैं सॉफ्टवेयर उनको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, जो भी सॉफ्टवेयर ज़रूरत होगा, ठीक है। तो मेरे पास में जो लिंक दिया है वो लिंक अभी तक मैं उसमें पूरा कंप्लीट काम कर नहीं पा रहा हूँ, ठीक है, उसमें टाइम नहीं मिल रहा है, तो वो जब तक हो जाएगा तब तक आपको लिंक मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये जो दो स्विच है ये दोनों को प्रेस करना होगा, ये ऐसे प्रेस करके अगर रखेंगे, ठीक है, और उसके बाद में पावर को देना होगा, ये बैक वाला और ये ओके, बैक वाला और ओके, ये प्रेस करके रखना है, ठीक है। उसके बाद में टीवी का जो पावर है, ये पावर का कॉर्ड है, ये प्लग इन करना है, लेकिन एक हाथ से पहले दबा के रखना है, ठीक है, मतलब करंट देने से पहले ही दबाइए, तब आपका सर्विस मोड ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एम आई लिख के आ गया, तो छोड़ दीजिए, छोड़ देने से आपका ये आ जाएगा, ठीक है। एम आई लिख के आ जा आ जाने के बाद में ये छोड़ दीजिए, ठीक है, ये दोनों सिस्टम। तो उसके बाद में ये देखिए बूटिंग का ये सिस्टम आ गया है। तो इसमें हम डिटेल में बात करेंगे, खाली बात करेंगे इसलिए क्योंकि आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है इसी इसी वजह से। तो आप देखिए रिबूट के सिस्टम नाव में अभी है, ठीक है। इसके नीचे आएंगे तो हम लोगों को पेन ड्राइव से अगर सॉफ्टवेयर करना है, पेन ड्राइव से, तो पेन ड्राइव से करने के लिए क्या करना होगा, अप्लाई अपडेट फ्रॉम एग्जिट, मतलब हमारे बाहर से हम फाइल डालेंगे, इसीलिए वो एग्जिट लिख रहा है, ठीक है। तो पेन ड्राइव मैंने अभी तक लगाया नहीं है, जो मेरा लिंक है वो सोलह जी बी का पेन ड्राइव आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये मेरे पास में देखिए सनडिस्क का है, ठीक है, तो ये इससे ही मैं काम करता हूँ, अच्छा काम होता है। तो ये देखिए apply for update from exit file, तो इसको ओके करेंगे। इसको ओके करने के बाद में इस जगह पे देखिए ये अपडेट फ्रॉम लिखा हुआ है और नीचे का लिखा हुआ है अनडिस्क, तो अनडिस्क से हमें लेना है। अभी तक मैंने पेन ड्राइव लगाया नहीं है, जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो ये इसको ओके करते हैं। तो ओके करने के बाद में देखिए ये फाइल आ रहा है, ठीक है। तो ये फाइल आने से तो हमारा काम बनेगा नहीं, ठीक है। तो हम लोग इसके बाद में पेन, ये जो ये बैक आ गए, तो इसको देखिए हम अब पेन ड्राइव को लगाएंगे। तो उस जगह पे लिखा हुआ देख लिए ना, इसके बाद में हम पेन ड्राइव लगाएंगे। तो पेन ड्राइव इस जगह पे हम लगा देते हैं। ये देखिए ये पेन ड्राइव ऊपर या नीचे कहीं पे भी लगा सकते हैं, दो पेन ड्राइव का ये हो रहा है, ये लगा दिए पेन ड्राइव, ठीक है। वही मॉडल है, देख लीजिए, मतलब आपके विश्वास के लिए मैं डाल रहा हूँ। बहुत सारों का काम भी हो गया है। आप लोग कमेंट में, कमेंट बॉक्स में देखिए पूरा काम हुआ है, इसीलिए वो लोग thank you धन्यवाद बोल रहे हैं कि काम हो गया मेरा, ठीक है। तो देखिए इसके बाद में हम पेन ड्राइव लगा चुके हैं। तो पेन ड्राइव लगा देने के बाद में क्या है कि इसको हम जब अप्लाई अपडेट फ्रॉम एग्जिट पे जाएंगे तो देखिए ये एसडी कार्ड है और अनडिस है। तो एसडी कार्ड में हम देखते हैं, एसडी कार्ड में ये एपीआई ये वाला फाइल आ रहा है, ठीक है। तो हमको बैक करना होगा, ठीक है। तो हम बैक कर देते हैं, ये बैक आ गए हैं, ठीक है। तो ये अपडेट एग्जिट फाइल में पहुंच गए, ये एसडी कार्ड में पहुंच गए। तो दोस्तों ये आ नहीं रहा है, ठीक है। ये देखिए choose a pack package to install SD card लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन उस पर जा नहीं रहा है। मतलब टीवी को पेन ड्राइव लगाने से पहले हम लोग वो कर दिए हैं, इसीलिए ये दिखा नहीं रहा है, ठीक है। तो हम लोगों को टीवी को दोबारा बंद करना पड़ेगा, उसके बाद में ही ये आएगा, ठीक है। तो देखते हैं, पावर को बंद कर देते हैं, उसके बाद में दोबारा पावर देंगे। पहले हम रिमोट को प्रेस कर लेंगे, उसको निकालने के लिए वो तो आप समझ गए। ये देखिए ये दबा हुआ है, ये एम आई लिख के आ गया, हम एम आई लिख के आ गया है तो ये छोड़ दिए। तो छोड़ देने के बाद में देखिए आ जाएगा, ये आ गया। अब हम अगर फाइल देखेंगे तो वो फाइल दिख जाएगा। एग्जिट में आ गए, अनडिस एस डी कार्ड, ये एस डी कार्ड फॉर्मेट में देखते हैं पहले, इसमें आ रहा है नहीं आ रहा है, नहीं इसमें कुछ भी नहीं आ रहा, तो हमको बैक करना होगा। अभी तक काम कुछ भी नहीं हुआ है, ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, ठीक है। ये चूज पैकेज एंड इंस्टॉल दिखा रहा है, मतलब इसमें आ नहीं रहा है, ठीक है। तो क्या बात है, थोड़ा देख लेते हैं पहले हम। हम्म, एसडी कार्ड में अनडिस में देखिए, ये अनडिस में जैसे मैंने पहले बताया था वही उसी में आ रहा है। देखिए ये फाइल आ गया है, ठीक है। ये देखिए अपडेट डोंगल, ये लिखा हुआ नहीं था पहले, आप देख लीजिए वीडियो को रिप्लाई करके। ये जो लिखा हुआ है इसको जब हम ओके करेंगे तो ये वाला सॉफ्टवेयर जो है ये इंस्टॉल हो जाएगा, इजी इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है।
तो ये सॉफ्टवेयर जैसे इजी इंस्टॉल हो जाएगा। तो आप देखिए इसमें मैं अगर सॉफ्टवेयर करना चाहूँगा तो ये मैंने सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया हूँ, फिर भी एक बार कोशिश करके देखते हैं कि ये सॉफ्टवेयर दोबारा ले रहा है या नहीं ले रहा है। तो हम पहले इसको ओके कर देंगे। तो देखिए सॉफ्टवेयर तो ले रहा है भाई, ये देखिए सॉफ्टवेयर जैसे उसका पूरा सपोर्टिंग सपोर्टेड जो भी एपीआई फाइल है वो सब लिख लिखा आ रहा है। और ये देखिए ये एकदम जीरो से एकदम फुल धीरे धीरे करके हंड्रेड पर हंड्रेड तक हो जाएगा। हंड्रेड तक हो जाएगा मतलब थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये देखिए कितना स्पीड से हो रहा है। ये पूरा लिखा हुआ भी चेंज वेंज हो रहा है। कभी अगर टाइम मिला तो मेरा जो जहाँ पर मैं काम करता हूँ उस उसका मैं वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करूँगा। ये सब मतलब एकदम पूरा डिटेल्स बताने में वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। वीडियो अगर लंबा हो जाएगा तो क्या होगा, मतलब आप लोग आप लोगों को देखने में अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। इसीलिए शॉर्ट वीडियो में बताते हैं। तो कुछ लोग लिखते भी हैं कि एडिट करके दिखाते हैं, एडिट करके। अरे भैया वीडियो अगर एडिट नहीं करेंगे तो वीडियो किसका, मतलब वीडियो तो एडिट करने से ही वीडियो अच्छा बनेगा ना, इसीलिए हम लोग एडिट करते हैं, ठीक है। तो हम लोग मतलब मैं हर कोई करता है, जितने भी यूट्यूबर हैं, ठीक है। तो ये वीडियो देने का पर्पस क्या है कि कुछ लोगों को तो काम हंड्रेड परसेंट बनेगा ही बनेगा, ठीक है, काम बनेगा, प्लस जो मैं काम कर रहा हूँ वो मैं शेयर करता हूँ, मेरा वो नॉलेज आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ। मतलब क्या है कि आप लोगों आप लोग फंसे नहीं, जिसमें इस इस सॉफ्टवेयर को मतलब मुझे कंपनी से लेके आप लोगों को देना मतलब बहुत टाइम लगता है, कोई ऐसे देता नहीं है, ठीक है। तो ये सॉफ्टवेयर एकदम पूरा कंपनी से जो बनता है वही सॉफ्टवेयर है, जो जैसे एम आई का टीवी है तो सॉफ्टवेयर तो वही लोग बनाएंगे, हम तो बना नहीं सकते हैं, ठीक है। तो बातों बातों में वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, तो हम थोड़ा क्या आप लोग वीडियो में बने रहेंगे तो ठीक है, हम बात करते रहेंगे। तो देखिए ये हंड्रेड परसेंट हो गया है बातों बातों में, देखिए पूरा हो गया। जैसे ही ये हो गया है इसके बाद में हम लोगों को क्या करना है, सॉफ्टवेयर तो अपडेट हो गया, ठीक है। इसके बाद में रिबूट सिस्टम नाउ करना पड़ेगा। ये देखिए रिबूट सिस्टम नाउ, इसको इस रिमोट से ये वाला स्विच दबाना पड़ेगा, ये वाला स्विच, ये वाला स्विच दबाने के बाद में ऑटोमेटिक देखिए हो गया, ये पूरा एकदम फाइल धीरे धीरे करके डाउनलोडिंग हो जाएगा, पूरा टीवी बंद हो जाएगा खुद ही। ये देखिए रेड लाइट जल गया, फिर ऑन हो जाएगा, एकदम न्यू वे में, न्यू वे में फिर से चालू हो जाएगा। तो इस वीडियो में ही हम पूरा इसलिए बना रहे हैं, इतना लंबा बन रहा है वीडियो कि आप लोगों के लिए, ठीक है। और धीरे धीरे करके जो भी सॉफ्टवेयर लगेगा, बोर्ड का कोई भी वोल्टेज चार्ट लगेगा, वो आप लोग कमेंट करते जाइए, मैं थोड़ा धीरे धीरे करके मैं इसको एक्टिव करता रहूँगा, ठीक है। अभी क्या है कि वो पेन ड्राइव लगा हुआ है ना, तो इसीलिए आ गया है पेन ड्राइव। जो पेन ड्राइव मेरा लगा हुआ है उसमें कुछ भी देख सकते हैं, लेकिन मुझे पेन ड्राइव हटा देना है। पेन ड्राइव में तो खाली मेरा सॉफ्टवेयर है, ठीक है। ये पेन ड्राइव मैं हटा देता हूँ इसको, कुछ देर में बंद हो जाएगा। ये दिखा रहा है, देखिए फाइव सिक्स नॉट कनेक्टिंग ये दिखा रहा है, ठीक है। तो ये सॉफ्टवेयर मेरा जो सॉफ्टवेयर है, ठीक है, तो ये सॉफ्टवेयर क्या है था कि मैंने इसमें एक बार फिल किया था, ठीक है। फिल करने के बाद में दोबारा फिल किया है, तो आप लोगों को ऐसा नहीं आएगा। आप लोगों को जब सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा, जब रिबूट करेंगे तो जैसे टीवी फर्स्ट में ऑन करते हैं ना, वैसा आएगा। वो मेरा दूसरा वीडियो आप देख ले, देख लीजिए, उससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि क्या होगा नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए, आई होप वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और नहीं अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है और टाइम भी देना पड़ता है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आप सब्सक्राइब करके रखिए, जो भी अगला जो भी वीडियो होगा वो आपके पास में फर्स्ट में नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। तो लाइक एंड सब्सक्राइब ये दो ही मेरे को दे दीजिए, बस इतना ही काफ़ी है, क्योंकि मैं जितना भी मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ उससे आप लोगों को फ़ायदा ही होता है, नुकसान तो होगा नहीं, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों।